Hello friends, welcome back to Prabha law classes. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे partnership act 1932। फ्रेंड्स, जब मैंने सेल्स ऑफ गुड एक्ट का टॉपिक कराया था तो उसमें मैंने ये चार्ट भी आपको शो किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि जो सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट है वो पहले कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट होता था, यानी कि चैप्टर 7 को रिपील करने के बाद ही sales of good act pass किया गया था। आज मैं आपको वही मैंने आगे डिस्कस किया था कि चैप्टर 11 को रिपील करके partnership act 1932 पास किया था। हमारा partnership act 1 अक्टूबर 1930 को एनफोर्स हुआ। इसमें टोटल 74 सेक्शंस हैं। इसमें टोटल 8 चैप्टर हैं, जिसमें चैप्टर 1 आपका प्रिलिमिनरी बताता है कि इस एक्ट का क्या एक्सटेंशन है, short title, long title, date of enforcement, definition clause and applicability of this provisions. Chapter 2 nature of partnership बताता है, प्रकृति भागीदारी की। Chapter 3 relation partners to one another, के जो पार्टनर्स हैं उनके एक दूसरे से क्या संबंध होंगे। Next chapter 4 relation of partner to third party, के जो थर्ड पार्टी है उससे जो पार्टनर है उनके क्या रिलेशंस होंगे। Chapter 5 incoming and outgoing partner के बारे में बताता है, यानी कि partnership यानी कि फर्म में आने नए एंट्री जो पार्टनर्स की होगी वो कैसे होगी और कोई पार्टनर बाहर कैसे होगा फर्म से। नेक्स्ट चैप्टर 6 है जिसमें डिसोल्यूशन ऑफ अ फर्म है, मींस फर्म का विघटन। नेक्स्ट है चैप्टर 7 रजिस्ट्रेशन ऑफ फर्म, के जो फर्म उसका रजिस्ट्रेशन कैसे कराया जाएगा और कराना जरूरी है या नहीं है। एंड लास्ट चैप्टर 8 सप्लीमेंट्री, जिसमें मोड ऑफ पब्लिक नोटिस और सेविंग्स दी गई हैं। अब वहीं अगर हम partnership की बात करें तो partnership की डेफिनेशन को सेक्शन 4 में डिफाइन किया गया है। क्या कहता है ये? ये कहता है the relation between two or more person who have agreed to share the profit from a business carried on by either all of them or any of them on behalf of acting for all. Hindi में अगर बात करें तो डेफिनेशन कहती है दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच का संबंध जो उन सभी या उनमें से किसी के द्वारा किए गए व्यवसाय यानी कि बिजनेस से होने वाले लाभों को साझा करने के लिए सहमत होते हैं। यानी कि जब दो या दो से अधिक लोग मिल करके किसी एक बिजनेस से होने वाले प्रॉफिट में उस प्रॉफिट को क्या करते हैं, आपस में शेयर करते हैं और उस प्रॉफिट को शेयर करने के पर्पस से ही क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, एग्रीमेंट करते हैं, तो वो आपकी कहलाती है partnership. अगर और डिटेल से हम देखना चाहें तो इसकी डेफिनेशन से कुछ एसेंशियल निकलते हैं।
इसेंशियल में पहले आपका आता है टू और मोर पर्सन, यानी कि किसी पार्टनरशिप में आने के लिए कम से कम दो व्यक्तियों का होना जरूरी है, और मोर पर्सन टू या फिर उससे ज्यादा, ज्यादा कितने हो सकते हैं इसको हम आगे डिस्कस करेंगे। अब बात आ रही है यहाँ पे पर्सन की कि टू और मोर पर्सन, पर्सन चाहे आर्टिफिशियल हो या फिर आपका नेचुरल पर्सन हो। आर्टिफिशियल में कोई कंपनी यानी कि कॉर्पोरेट बॉडी भी किसी PARTNERSHIP FIRM में पार्टनर हो सकती है, और आर्टिफिशियल पर्सन में आपके जैसे आप और हम नेचुरल पर्सन होते हैं वो आते हैं। तो यहाँ पे पर्सन को अगर इंटरप्रेट किया जाए तो पर्सन में आपका आर्टिफिशियल और नेचुरल पर्सन दोनों ही पार्टनर हो सकते हैं किसी PARTNERSHIP FIRM में। सेकंड आपका आता है एन एग्रीमेंट बिटवीन पार्टनर्स, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट का ही पार्ट था और कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट होने के कारण जो जर्नल प्रिंसिपल है पार्टनरशिप के वो कॉन्ट्रैक्ट से ही रिलेटेड है, यानी कि टू और मोर पर्सन मिलकर के आपस में क्या करेंगे, एग्रीमेंट करेंगे कि हाँ हम आपस में क्या है, पार्टनर बन रहे हैं किसी पर्टिकुलर बिजनेस में प्रॉफिट शेयर करने के लिए। Next, share profit of business. जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि टू और मोर पर्सन एग्रीमेंट करते हैं, किस चीज का एग्रीमेंट करते हैं कि जो हम बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं उसमें जो प्रॉफिट होगा हम आपस में शेयर करेंगे, यानी कि हमारी जो है बिजनेस से रिलेटेड क्या होगी, एब्सोल्यूट लायबिलिटी होगी। नेक्स्ट है आपका business carried on by all. अब यहाँ पर पार्टनरशिप के थ्रू जो बिजनेस चलाया जा रहा है वो या तो सबके द्वारा चलाया जाए, मींस सभी उसमें पार्टिसिपेट करें, सभी एफर्ट डालें, सभी काम करें, या फिर अगर किसी वजह से कोई पार्टनर है और वो अवेलेबल नहीं है, या फिर दो या तीन पार्टनर जो हैं अवेलेबल नहीं हैं और एक पार्टनर जो है उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आ गई है, तो वहाँ पर नेक्स्ट लास्ट पॉइंट हमारा कहता है any of them acting for all, कि उनमें से कोई भी वो बिजनेस से रिलेटेड एक्ट और ड्यूटीज परफॉर्म करेगा बाकी अदर पार्टनर की तरफ से भी। तो इन शॉर्ट अगर हम कहना चाहिए, दो या दो से अधिक व्यक्ति जब मिलकर एग्रीमेंट करते हैं कि वो जिस बिजनेस को चला रहे हैं उसमें वो जो प्रॉफिट होगा उसको आपस में शेयर करेंगे और या तो उस बिजनेस को सभी चलाएँगे या फिर सबकी तरफ से कोई एक पर्सन भी उस बिजनेस को कैरी करेगा।
नेक्स्ट हम आते हैं फीचर ऑफ अ partnership, यानी कि partnership का सबसे पहला पॉइंट फॉर्मेशन कैसे होगा partnership का। तो a partnership firm is not a separate legal entity. सबसे मेन चीज ये है कि जो partnership FIRM होती हैं उनकी एक अपनी सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होती है, जैसे कि एक कंपनी की होती है। यानी कि जो कंपनी होती है वो किसी के अगेंस्ट केस फाइल कर सकती हैं, वाद ला सकती हैं और कंपनी के नाम से कोई बाहरी व्यक्ति कंपनी के ऊपर उसको उसके नाम से इशू कर सकता है, उसके ऊपर वाद ला सकता है। क्यों? क्योंकि उसकी अपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, उसका अपना सेपरेट एक अलग से नाम है। क्यों? क्योंकि कंपनी का रजिस्ट्रेशन इज कंपलसरी। जब तक कंपनी का रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तब तक वो कोई एक्ट करने के लिए कैपेबल ही नहीं होगी, कोई बिजनेस करने के लिए कैपेबल नहीं होगी। बट partnership में ऐसा नहीं है, partnership में रजिस्ट्रेशन इज नॉट मस्ट। इसलिए यहाँ पर कहा है कि partnership एक सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होती है। But according to the act, a firm must be form a legal agreement between all partners. भले ही कंपनी जो है कंपनी की तरह partnership का रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, बट फिर भी वो जो फर्म होती है, यानी कि जब वो बनाई जाती है तो किसके थ्रू एग्जिस्टेंस में आती है, एक एग्रीमेंट, एक लीगल एग्रीमेंट होता है पार्टनर्स के बीच। So a contract must be entered into to form a partnership firm. Next, unlimited liability. Unlimited liability का क्या मतलब है? यहाँ पे एक यूनिक फीचर है partnership का। इसमें ये कहती है कि जितने पार्टनर्स होते हैं उन सबकी लिमिटेड, अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है उस बिजनेस में जिस बिजनेस को करने के लिए partnership FIRM एग्जिस्टेंस में आई है। मीन्स जितना भी लॉस हुआ है, जितना भी डेप्ट है, जितनी लायबिलिटी है partnership FIRM के ऊपर, वो सभी पार्टनर्स इक्वल इक्वल लाइबल हैं वो लायबिलिटी पे करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर चार पार्टनर हैं तो और जो partnership में बिजनेस उन्होंने चला रखा है उसमें अगर लॉस आ जाता है आठ लाख का, दस लाख का, तो वहां पर जो है वो लॉस चारों पार्टनर्स में इक्वल इक्वली होगा और हर पार्टनर जितने उसके शेयर में, इतने उसके हिस्से में आ रहा है लायबिलिटी पे करना, वो पे करने के लिए लाइबल होगा। इसलिए इसमें कहा जाता है कि जो partnership होती है उसमें पार्टनर्स की अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है। The partners are all individually and jointly liable for the firm and the payment of all debt. This means that even personal assets of a partner can be liquidated to meet the debts of the firm. कि जो फर्म्स के डेप्ट हैं उनको पे करने के लिए जो पार्टनर्स हैं उनकी पर्सनल प्रॉपर्टी भी लायबल होगी।
आपको किसी पार्टनरशिप से कोई कितना प्रॉफिट हुआ है ये उस टाइम मायने नहीं रखेगा जब आपको जो बिजनेस है पार्टनरशिप का उसकी लायबिलिटी पे करने का टाइम आएगा। वहाँ पर आपको अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी भी डेप्ट को पे करने में देनी होगी। Next, continuity. The death or retirement or bankruptcy or insolvency or insanity of a partner will dissolve the firm. Partnership firm में मेन चीज है कि कंटिन्यूटी होनी चाहिए। अगर किसी पार्टनर की डेथ हो गई है या रिटायर हो गया है या बैंकरप्ट हो गया है, इंसॉल्वेंट हो गया है या वो इंसैनिटी में है, तो वहाँ पर ही जैसे ही कोई पार्टनर, किसी की पार्टनर की डेथ हो जाती है या वो बैंकरप्ट हो जाता है, इंसॉल्वेंट हो जाता है या इंसेंट हो जाता है, तो वहाँ पर जो पार्टनरशिप उन्होंने बनाई थी, एग्रीमेंट किया था, वो पार्टनरशिप क्या हो जाती है, डिसॉल्व हो जाती है, मीन्स पार्टनरशिप खत्म हो जाती है। The remaining partners may continue the partnership if they so choose, but a new contract must be drawn up. जो बाकी के बचे हुए पार्टनर्स हैं वो चाहे तो कंटिन्यू कर सकते हैं अपनी पार्टनरशिप, बल-, बट उसके लिए उन्हें क्या करना होगा, एक नया कॉन्ट्रैक्ट करना होगा, एक नया एग्रीमेंट बनाना होगा। Also the partnership of a father cannot be inherited by his son. ऐसा नहीं है कि अगर कोई पार्टनर है उसकी डेथ हो गई है तो उसका जो सन है वो इनहेरिट के रूप में वो पार्टनरशिप का जो फर्म है उसका पार्टनर बन जाएगा। पार्टनरशिप में ऐसा नहीं होता है। If all the other partner agree, he can be added on as a new partner. लेकिन अगर बाकी के जो पार्टनर्स हैं अगर वो एग्री करते हैं इस चीज के लिए तो वो एक नए पार्टनर के तौर पर उसको क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं पार्टनरशिप में अपनी। नेक्स्ट है हमारा नंबर ऑफ मेंबर्स। जो नंबर ऑफ मेंबर्स हैं हमारे वो मिनिमम टू होते हैं, जैसे मैंने आपको एसेंशियल में भी बताया था। अब यहाँ पे बात आ रही है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ मेंबर्स क्या होंगे। partnership act में कहीं भी मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स के बारे में डिस्कस नहीं किया है। Section 464 of companies act 2013 and rule 10 of companies rule 2014 में बताया गया है कि जो मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनर्स हैं किसी पार्टनरशिप में वो कितने हो सकते हैं, 50। नेक्स्ट है म्यूचुअल एजेंसी। जैसे मैंने आपको बताया था कि जो बिजनेस चलाया जाता है सभी पार्टनर के थ्रू, या तो वो सभी चलाते हैं आपस में मिलकर के, या फिर उनमें से कोई सभी की तरफ से वो partnership FIRM चलाता है।
So this mean every partner is an agent as well as the principal of partnership. यानी कि जो एक पार्टनर होता है वो प्रिंसिपल भी होता है अपनी PARTNERSHIP FIRM का और एजेंट भी होता है। प्रिंसिपल कब होता है? जब वो अपनी तरफ से PARTNERSHIP FIRM में पार्टिसिपेट करता है, और एजेंट कब होता है? जब वो अदर्स पार्टनर के बिहाफ पर काम करता है PARTNERSHIP FIRM के लिए। तो ये था आज पार्टनरशिप का हमारा first lecture. At last, thanks for watching. Please like, share and subscribe. और हाँ, आज से हमने पार्टनरशिप स्टार्ट कर दी है, तो बैक टू बैक इसके लेक्चर आते रहेंगे। तो टेक केयर, बाय बाय।